Hello everyone and welcome to my channel. आज बथुए वाली दाल बनाते हैं। तो आजकल मार्केट में बहुत अच्छा बथुआ फ्रेश आ रहा है और बथुआ हमारी हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल है। तो आज बनाते हैं बथुए की दाल। इसको हम उड़द की दाल के साथ बना रहे हैं। आप चाहें तो इसको अरहर की, चने की, किसी भी मसूर की दाल के साथ बना सकते हैं। हमने यहाँ पर एक कप उड़द की दाल ली है। तो ये साबुत उड़द है और इसको हमने छः सात घंटे पानी में भिगो दिया था। तो अभी अच्छी तरह से फूल गई है। और ये ढाई सौ ग्राम बथुआ है। तो इसकी हमने पत्तियाँ साफ़ कर ली हैं और इसकी मोटी डंठल हटा दी हैं। इसको अब हम धो लेंगे। अब कुकर ले लेंगे तो उसमें हम सारी दाल ट्रांसफ़र कर देते हैं। इसको हमने तीन बार पानी से अच्छी तरह धो लिया था और अब हम बथुए की पत्तियों को भी इसमें ऐड कर देते हैं। इनको भी हमने काट के अच्छी तरह धो लिया था। अब हम दो गिलास पानी ऐड कर देते हैं कुकर में। बथुए की दाल में टाइम लगता है गलने में। अब एक चम्मच नमक इसमें हमने ऐड कर दिया है। इसमें हल्दी डाल देंगे। ये हाफ़ टी स्पून है। लाल मिर्च हाफ़ टी स्पून ऐड करेंगे। इसके बाद इसमें हम हींग ऐड करेंगे। तो ये हमने हींग वन फोर्थ टी स्पून ली है, ज़्यादा नहीं डालनी है। अदरक को ग्रेट करके डाल देते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर देती है ये। अब कुकर को कवर करके हम इसको प्रेशर कुक कर लेंगे और दाल गलने तक इसको पका लेंगे। तो अब ये दाल अच्छे से गल गई है और अच्छी तरह कुक हो गई है। मिक्स कर लेंगे इसको चम्मच से। अब तड़का लगा लेते हैं दाल में। तो यहाँ पे हमने तेल में ज़ीरा डाल दिया है। अब छः से सात कलियाँ हमने लहसुन की ऐड कर दी इसमें। इसको हमने बारीक काट लिया था। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर हो जाता है दाल का। ये मोटे वाले हरे मिर्च हैं, इनको काट के डाल देते हैं। दो से तीन लाल मिर्च डाल देंगे। एक मिनट तक फ्राई कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम टमाटर ऐड कर देते हैं और साथ में ही इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये वन फोर्थ टी स्पून है बस, और इससे बहुत अच्छा कलर आ जाएगा तड़के में। तो दो मिनट तक इसको हम फ्राई कर लेते हैं टमाटर के साथ। टमाटर थोड़ा सा गल जाएंगे तो इसमें हम दाल ऐड कर देंगे। तो अब दाल ऐड कर दी हमने इसमें। बहुत टेस्टी दाल बनी है ये, और इसमें हम धनिया भी ऐड करेंगे। आप इसको चपाती से, पराठे से और राइस से किससे भी दीजिए, बहुत ही टेस्टी और मज़े की लगेगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसको Like शेयर करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो Subscribe ज़रूर करिए। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में किसी नई recipe के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखें।